सॉरी किसी की मुं में अगर पानी आ रहा हो तो फिलिंग एक्साइटेड एक छुटकू सा डी आइवाई था नमस्ते फैमिली आज की ब्लॉग की सुरुआत करती हूं मेरे सबसे प्यारे और जो मुझे सबसे जादा सुकून देता है मेरे पौधे तो मैं पौधों को कभी- नीच पे मेरे हस्बिन को लेना था पानी क्योंकि उनको कपड़े धोना था तो बस उसके बाद डैरिक्ट मैंने जो है साम को या फिर मैं बोलू रात को साड़े नौ बज़े से ब्लॉग स्टार्ट करा आज बना रही हूं कुछ स्पेशल मतलब आलू के पराठे ठंड हो औ आलू के पराठे ना बने ऐसा तो होई नहीं सकता तो यह कंप्लीट हो गया है अब जो आटा बचा है उसको मैं ट्रांसफर कर दूंगी दूसरे बरतन में ताकि फ्रिंज में रखने में आसानी हो और रात को कोशिश करती हूं कि किचन हमीज़ा हमीजा क्लीन करके सो हूं क् कि परंघाल के सुभा इसे मेरा बौहत टाइम बसता है बंच बहुत बार नहीं हो पाता है कभी टाएड में प्रेइब बॉह और चैना दाल इस में रख रहा हूं एक टेठ पटटा डाल दूझे बहुत कम हो जाती यह फिर नाक होती और थोड़े से चनादाल पहले के थे तो मैं इसको दूसरे कटोरे में ट्रांसफर कर रही हूं सुबा इसका कुछ बनाओंगी तो रात को इसको सोक करके रग दे रही हूं उसके बाद में जो काम थे वो लगबाग खतम हो चुके हैं मेरे हेलो फ्रेंट्स विल्कम बैक टू दे चैनल कैसे हैं आप सब वासा करते हैं अब सारे फ्रेंट्स बहुत ज्यादा अच्छे होंगे तो अभी बज रहे हैं रात के दस बचके बीस मिनिट और मैंने सारे काम अपने खतम कर लिए हैं बस डिनर करने जारी हूं तो आज बनाया ह है आलू का पराठा और अचार क्योंकि सर्दियों में तो बहुत डिफरेंट डिफरेंट काइन के पराठा बहुत अच्छे लगते बट मेरे घर में सबको यह ज्यादा पसंद है तो अच्छा आप लोगों के साथ कुछ DIY भी सेयर करती हो अगर आपके पास कोई भी पुरान कुरता या टीशेट है तो इस तरह से रियूस कर सकते हैं मेरे पास यह पुरानी राखी पड़ी थी बहुत ही क्वेर की साइट में थी तो मुझे यह पिल्कुल थो करने का मन नहीं करता है उसके धागे को काटा और अंदर की तरफ कार्ड़ या पेपर आप रख ले उसके इसको चिपका दिया जरूर से आप इस तरह से टीशेट रियूस करें बहुत इजी होता है इंड क्विकली हो जाता है इस तरह के कुछ उल पड़े वे थे मेरे पास में जिसको मैंने काटा नहीं है वो जिस शेप में थे बो शेप में उसको एस इस मैं यहां पे चिपका दे बस कुछ नहीं करा मैंने पुरानी राखी ती उसको लिया एंड यहां पे नेक पे मैंने तो उल लगा दिया तो मुझे तो बहुत जादा अच्छा लग रहा है कोसिस करती हूं कि बच्चे जब सुबह स्कूल जाते हैं तो कभी भी ऐसा नहीं होता है कि वो इसी तरह जाते जाते हैं तो यह थो दो जाने के नाम पे एक्साइटेड होना चाहिए बच्चो को अब बाल कटाने जाएंगे क्या आ हूं मैं आज मैं सुबह साड़ी च्छे बच्छे बच्चे से उठी हुए हैं और मुझे अब इतनी ताइप किया रही है ना है अच्छी कल राट को कु सुबह में बच्चों कारे देना है ब्रेकफस्ट की तैयारी नहीं की ती तफ़ मुझे सुबह उठता थे ब्रेकफी साथ हिए सबजी जो वी बनना था वो सब बना लिया है मषीन में सारा कप्रे मैं लगा दी है कप्रे धूल गया है तो स्कूंधको निकालून खी और यह है मेरा सीक्रेट टोनर कुछ दिनों से मैं यह यूज कर रही हूं जो चावल मैं दोती हो उसमें से सेकेंड वॉस जब करती हूं तो थोड़ा सा पाने निकाल लेती हूं और उसे एज टोनर यूज कर रही हूं ट्रस्ट में स्केन का टेक्च्चर बहुत अच्छा आज अरू स्कूल से आके गुस्से से रूम में भी नहीं गिया देखो यहां पे आया मूफ लाया और इसको नीड आ गई तो मैंने यह पे इसको ब्लैंकेट वगेरा बददा डग दिया बट इसने खाना भी ने खाया विसके माम भी आ गई है तो इसको था के बस मैं खाना क आ की आवे आरू ला लाया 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 मूद्या मिल लाया तरम हो चुका है उसमें मैं डालूंगी राई जीरा और हींग प्यास जीरा पाउडर धनिया पाउडर सौफ पाउडर एक चमच अमचूर पाउडर एक चमच लसन और मिर्ची हमने तूटी थी वह एड़ करेंगे और जो सारे मसाले मैंने आपको बताया कि इसमें थोड़ा सा हल्दी तालों को लो फ्लेम पे आपने भूलना है तमाटर नमक अब आलू जो बॉइल करके रखा था इसको एड़ कर गूंगी आलू को थोड़ा साइड में रखा है मैं तब बहुर फाइली मैंने कट नी करा है मैच कर दिया है और ये पानी बनने वाली आलू की सब्से जरूर ट्राइ करना बहुत यमी लगती है बिल्कुल हलवाई के जैसा टेस्ट आता इसका काम कहां खतम होते हैं जल्दी जल्दी सोचा आज उस दिन मैंने उतना ही सूट करा उतना सूट करके फिर मैंने मेरे नहीं कर पाई ये सैटेडे की क्लिप है तो आज ना दोपहर में मेरा मन नहीं हो रहा था दाल चावल कुछ बनाने का क्योंकि वेदर इतना गंदा होके रखा है ना तो सोचा कुछ अच्छा सा बनाती हूं बच्चों को पूरी खाने की मन दी तो जटपड मैंने सोचा कि प वो चार तो सुनाई देती थी कि पता ने इसको खिचडी कितना जादा अच्छा लगता है कर दो कि अच्छा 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 प्लेट रहते हुए देखो मैंने ट्रें में दिया है और यह बिल्कुल का मसालो वाली सब्जी आप सौरी किसी की मुझ में अगर पानी आ रहा हो तो के यह रूव की कारिस्ता नी का हां य है अपना यह सिटीकर देखे रहे अपने के अपने के अपना जिसे ही मुझ माया है यह यह पर यह बहुंत भीन इसको बहुत अच्छा लग रहा हटा ये यह को कि देखो और इसको बहुत अच्छे से अज नहला दिया है क्योंकि बीच बीच में पत्तों को वाश कर देने से ना गंदगी हड़ जाती है और यह बहुत सुंदर सा रेड कलर है सिंग बोनियम